क्या चुनाव में हार के बाद भारतीय जनता पार्टी ने और उत्तर प्रदेश की सरकार ने ayodhya के विकास कार्यों को एकदम अनाथ छोड़ दिया है? हम ये पोजीशन लेने पर मजबूर क्यों हो गए हैं? दरअसल आप लोग जानते हैं कि 2024 के चुनाव में फैजाबाद लोकसभा क्षेत्र, जिसमें ayodhya शहर भी आता है, वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी चुनाव हार गई। वहाँ पर समाजवादी पार्टी के जो उम्मीदवार हैं वो जीत गए, अवधेश प्रसाद। और उसके बाद से ही ऐसी बातें होने लगी कि कहीं ayodhya को उसके चुनावी नतीजे की सजा तो नहीं भुगतने को छोड़ दिया गया है। बहुत लंबे समय तक कोई वीआईपी मूवमेंट नहीं हुआ और अब कुछ ऐसी खबरें आ रही हैं जिसमें यह पता चल रहा है कि शायद जो विकास कार्य हो भी रहे थे वो एक तो अच्छी गुणवत्ता के नहीं थे और दूसरी चीज जो प्रस्तावित थे वो अब उस तेजी से नहीं हो रहे हैं या शिथिल पड़ गए। नमस्कार, मैं हूँ sanketupadhyay, आप देख रहे हैं TheRedMike. दरअसल आपको याद होगा कि चुनाव के एकदम बाद जब मानसून सीजन आया तो ayodhya से तमाम तस्वीरें आईं और वो आई भक्ति पथ की, राम पथ की। ayodhya में जो एक नई सड़क छोटी थी पहले, उसका चौड़ीकरण हुआ था और इस नवनिर्मित सड़क में किस तरीके से बड़े-बड़े गड्ढे हो गए। तस्वीरें आपके स्क्रीन पर हैं, आप देख सकते हैं। ये उस समय की तस्वीरें हैं, जून की, जुलाई की। पहली ही बारिश में किस तरीके से सड़क पर, एकदम नई नवेली सड़क पर गड्ढे होने शुरू हुए। किसी में गाड़ी गिर गिर जा रही है, किसी में रिक्शा गिर रहा है और उसके बाद फिर आनन फानन में जल्दी से उसको भरने की कोशिश की गई। तब भी यही बात कही जा रही थी कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि ayodhya को एक सजा दी जा रही है। एक सवाल यह भी उठा कि ये तो वो विकास कार्य है जो कि बहुत तेजी से हो रहा था, तो तेजी से होने वाला विकास कार्य क्या अच्छी क्वालिटी का या गुणवत्ता का नहीं था? अगर होता तो इस तरीके से खड्डे क्यों होते? ये उस समय की बात थी। लेकिन अब बहुत सारे चुनाव के नतीजे के बाद के बहुत सारे ऐसे विकास कार्य थे जिसमें ये देखने को मिल रहा है कि उसकी गति धीमी हो गई है या फिर काम हो ही नहीं रहा है। कुछ तस्वीरें हाल फिलहाल की आपको जरा स्क्रीन पर दिखा दें। ये तस्वीर है एकदम मंदिर के सामने की एक गली की, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जलभराव हो रहा है, पानी भर रहा है। कुछ तस्वीरें हैं रेलवे स्टेशन के पास की, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि सड़कों पर कितना पानी भर जा रहा है और कितनी छोटी और सकरी सड़क बची है लोगों की आवाजाही के लिए और उसमें लगातार पानी भरा हुआ है और ये पानी का निकासी देखने को नहीं मिल रही, जबकि बहुत करोड़ों रुपए खर्च हुए नाला और नाला निर्माण में, लेकिन फिर भी सड़कों पर पानी जम रहा है। ये इसी ayodhya के दृश्य है।
अब ये तो हो गई वो प्रोजेक्ट्स जो कि या तो बन रहे थे या फिर काम उन पर चल रहा था और उनकी ये स्थिति है। लेकिन ayodhya में और क्या-क्या हो रहा है, कुछ ऐसी चीजें भी अब सामने आ रही हैं जिससे एक ये आइडिया मिलता है या एक ऐसे समझ में आता है कि कहीं ayodhya को और ayodhya के विकास कार्य को अनाथ तो नहीं छोड़ दिया है या वहाँ कमी तो नहीं आ गई है। जिस तरीके से उस पर फोकस था पहले, वैसा फोकस अब नहीं दिख रहा है। एक एक करके आपको उनके बारे में बताते हैं। सबसे पहले आपको जिक्र करें ayodhya के एकदम मंदिर के द्वार के मुख्य द्वार से महज कुछ मीटर दूर रहने वाले रिहायशी इलाके में लोगों की टीस। ये कुछ तस्वीरें देखिए, आप देखिए किस तरीके से ayodhya में मंदिर के महज कुछ मीटर दूर ही जहाँ लोग रहते हैं, हनुमान कुंड इसको कहते हैं, उसके पास किस तरीके से पानी भर जा रहा है और जब पानी भरता है तो वहाँ पर कैसे लोगों को समस्या हो रही है। हनुमान कुंड वार्ड कॉलोनी जो है, लोग वहाँ पर किस तरीके से मजबूर हैं इस गंदे नाले के बदबूदार पानी में चलने के लिए मजबूर हैं। सड़क नहीं है, ये नाला है जिसका पानी ऊपर आ जा रहा है, बारिश से वो कहीं और जा भी नहीं रहा है और इसी में लोग चल रहे हैं। यहाँ पर बहुत सारे गेस्ट हाउस खुल गए हैं, कितने सारे श्रद्धालु यहाँ आकर के रहते हैं और वो प्रभु राम के दर्शन इसी गंदे बदबूदार नालीदार पानी में से हो करके मंदिर जाते हैं। जैसे ही ये प्रकरण सामने आया, तुरंत प्रशासन हरकत में आया। उनको लगा कि नाक कट जाएगी तो कुछ कार्रवाई करते हैं। तो उन्होंने कार्रवाई भी कैसी की, खानापूर्ति लाके थोड़ी सी मिट्टी भर दी। जब मिट्टी भर दी तो उस समय टेम्परेरी रूप से वो जगह सूखी दिखने लगी, लेकिन वहाँ आसपास रहने वाले लोगों का यह कहना है कि एक बारिश और हो जाने दीजिए या फिर थोड़ा सा नाले का पानी ऊपर आने दीजिए, स्थिति जस की तस फिर से हो जाएगी। आइए सुनते हैं कुछ लोगों के बयान जो कि बता रहे हैं कि किस तरीके से विकास कार्य हुआ है, कैसे खानापूर्ति करके विकास कार्य हो रहा है जिससे किसी का भला नहीं हुआ।
चौराहा आपका पूरी कॉलोनी पानी से जाम हो जा रहा है।
ये सीवर लाइन की यहाँ बड़ी समस्या है। सीवर लाइन जो कंपनी तोशिबा यहाँ जिसका यहाँ पर करार हुआ है ayodhya नगर निगम में, उनका ये कहना है कि इस नगर निगम ने नालियों को उनके सीवर लाइन से जोड़ रखा है, जिस कारण से उनका हमेशा सीवर लाइन ओवरफ्लो हो जा रही है। इसी वजह से ज़्यादातर इनके हर वार्डों में, इस वार्ड में ओवरफ्लो की समस्या होने, जलभराव की समस्या उत्पन्न हुई है। साफ होना चाहिए, इसके लिए कई बार लिखित कंप्लेन भी की जा चुकी है।
पानी
इस कंपनी तोशिबा जो सीवर लाइन, इसको भी लिखित तौर पे भी दिया जा चुका है। नगर निगम में भी कई बार कहा गया है। नगर निगम के आला अधिकारी यहाँ कई बार दौरा भी कर चुके हैं, आकर देख जो, लेकिन कोई इसका निष्कर्ष अभी तक नहीं निकला है।
और आगे भी अब जो हो नगर निगम जो कार्रवाई करे आगे देखिए।
बिरला धर्मशाला के ठीक पीछे न्यू कॉलोनी है, वहाँ हमारा मकान है। ठीक पवित्र RAM mandir गेट के सामने यहाँ पे नालियों का सीवर एकदम बहता रहता है, इस पर कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है। पूरा सभी तीर्थयात्री इधर गेस्ट हाउस है वगैरह सब है, सब तीर्थयात्री अपना नहा धो के दर्शन पूजन करने जाते हैं, इसी गंदे पानी से, सीवर के पानी से निकल के जाते हैं। यहाँ पर नालियों का सीवर नहीं ठीक हो रहा है, पूरा जलवान पूरा भर जाता है पानियों से। यहाँ पे यात्रियों का आवागमन कोई सुविधा नहीं है। यही सब कुछ कारण है जिससे यहाँ पर bjp भारतीय जनता पार्टी बुरी तरह हारी है।
मंदिर के जस्ट बगल में है, साम पीछे ही गेट है, मेन गेट पचास मीटर दूर है, लेकिन यहाँ पे रास्ता इतना ख़राब हो चुका है, पानी भर जाता है, जल जमाव यहाँ से नालियों का पानी आता है, जबकि तीर्थयात्री आते हुए हैं, आते हैं और इसमें कोई अभी तक सुधार नहीं हुआ है। और जबकि यहाँ का बजट पास हुआ है, अभी तक कुछ रास्ता बना नहीं है। अगर रास्ता बन जाएगा तो तीर्थयात्रियों को लेकर, सबको लेकर बहुत ही सुविधा हो जाएगी।
ये क्या पानी भरा था क्या अभी कुछ देर पहले तक?
हाँ हाँ हुआ था, लेकिन आए थे, जांच वाँच करके गए हैं, इंस्पेक्शन किए, थोड़ा ठीक ठाक किए हैं, बस थोड़ा बहुत। अभी तक के लिए तो ठीक है, बाद में क्या होता है इसका पता नहीं है। अभी थोड़ी भी बारिश होगी तो अनुभव ये है कि भर जाएगा पूरा, जल जमाव हो जाएगा। और यहाँ पर गेस्ट हाउस है, पेइंग गेस्ट हाउस है, तीर्थयात्री आते रहते हैं, उनको बहुत दिक्कत होती है। उसी पानी में, गंदे पानी में जाके उनको जल जमाव में ही जाकर दर्शन करना पड़ता है। बहुत दुखी हैं सब लोग यहाँ पर।
ये फिर अभी शाम तक ऐसे हो जाएगा और कल भी आके आप देख सकते हैं फिर ऐसे पानी भरा रहेगा यहाँ पे। इसका समस्या जब तक ये पूरा अंदर से नहीं सही होगा तब तक सही नहीं होगा ये।
और ये रोड क्यों नहीं बन रही अब तक?
ये रोड अभी तक कई लोगों को कंप्लेन किया गया, वीडियो बना के भेजा गया, हर अधिकारियों के पास, नगर निगम हर जगह भेजा गया, लेकिन अभी तक कोई सुनवाई यहाँ पे नहीं हुई है।
तो ये तो आपने देखा कि लोग वहां पर क्या कह रहे हैं। इसी के साथ साथ आपको दो चीजें और महत्वपूर्ण मंदिर से जुड़ी हुई बता दें। आप जानते हैं कि मंदिर का निर्माण, उसका एक भाग दिसंबर 2024 तक खत्म होना था और नृपेंद्र मिश्रा जो कि हेड हैं इस पूरी मंदिर समिति की और मंदिर निर्माण कार्य को वो देख रहे हैं, मॉनिटर कर रहे हैं, उनका छह दिन पहले एक बहुत ही चिंताजनक बयान आया जो कि चिंता बढ़ा रहा है। और चिंता इस तरीके से बढ़ा रहा है कि शायद मंदिर निर्माण में भी हो सकता है कुछ देरी आ जाए। नृपेंद्र मिश्रा जी का यह मानना है कि बहुत सारे ऐसे श्रमिक जो कि पत्थरों पर काम कर रहे हैं वो राजस्थान से आते हैं। वो पहले तो काम कर रहे थे, लेकिन अभी हाल फिलहाल एक ऐसी स्थिति देखने को मिली है कि उसमें से बहुत सारे श्रमिक ayodhya आकर के काम नहीं करना चाहते या फिर वो ढीले पड़ गए हैं, उनको घर की याद आती है, उनको ayodhya दूर पड़ता है, इस वजह से उतनी भारी मात्रा में वो नहीं आ पा रहे हैं। लिहाजा काम प्रभावित हो रहा है। ऐसे में अब देखना यह होगा कि किस तरीके से प्रशासन काम करेगा और इन श्रमिकों को वापस लाने का प्रयास करेगा। नृपेंद्र मिश्रा का यह मानना है कि एक घर जैसा वातावरण देने का प्रयास किया जा रहा है, कोशिश पूरी लगातार जारी है कि ऐसा ना हो कि मंदिर निर्माण का कार्य ढीला पड़ जाए या समय सीमा से पीछे चला जाए, सिर्फ इसलिए क्योंकि श्रमिक वहां पर काम उस रफ्तार में नहीं कर रहे हैं क्योंकि उनकी उपस्थिति उस संख्या में नहीं है जैसी कि होनी चाहिए। इसके अलावा एक और बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है जिसके बारे में अयोध्या चिंतित है। आप जानते हैं कि अयोध्या में पंचकोसी और चौदह कोसी परिक्रमा होती है। ये अक्सर दीपावली के एकदम बाद होती है। दीपोत्सव इस बार भी मनाने को लेकर के कार्रवाई हो रही है, लेकिन पंचकोसी और चौदह कोसी परिक्रमा अयोध्या में और वहां आसपास के जो लोग हैं उनके लिए एक अपने आप में बहुत बड़ा त्योहार है। ऐसे में प्रशासन की तरफ से पीडब्ल्यूडी को ये जिम्मेदारी दी गई थी कि वो चौदह कोसी परिक्रमा मार्ग जो कि पुराने अयोध्या में पतली थी, वो सड़क जो है वो सकरी थी, और इस बार क्योंकि लोग ज्यादा होंगे उसको देखते हुए उसके चौड़ीकरण की बात भी प्रस्तावित थी, कही गई थी। बहुत लंबे समय से इस पर काम हो भी रहा था, लेकिन अभी हाल फिलहाल जब इसका जायजा लिया गया, ये आइडेंटिफाई करने की कोशिश की गई कि चौदह कोसी परिक्रमा मार्ग का कार्य कितनी तेजी से चल रहा है और वो 10 नवंबर को जब परिक्रमा होगी तब तक पूरा हो जाएगा या नहीं। डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट ने यह पाया कि वो काम ढीला पड़ चुका है, सुस्त पड़ चुका है, जमीन अधिग्रहण एक्विजिशन उस तरीके से नहीं हो पाया है। तो जब आप जमीनी अधिकृत नहीं करेंगे तो फिर आप किस तरीके से तोड़ करके सड़क को चौड़ा बनाएंगे? और ये सब आपको 10 नवंबर से पहले करना है, कैसे करेंगे? हालांकि अब प्रशासन का यह मानना है कि क्योंकि उन्होंने ये जायजा ले लिया है तो अब वो पूरी कोशिश करेंगे कि जल्दी से जल्दी ये कार्य 10 नवंबर से पहले पूरा हो जाए। प्रशासन ये उम्मीद कर रहा है कि ये कार्य पूरा हो भी जाएगा, लेकिन क्या वाकई काम इतनी जल्दी पूरा हो पाएगा, जबकि एक आपके पास कितना लंबा समय था और उस समय में कोई कार्रवाई नहीं हो पाई, तो अब किस स्पीड में वो काम पूरा हो पाएगा 10 नवंबर से पहले, ये बहुत महत्वपूर्ण होने जा रहा है। आप जानते हैं चौदह कोसी परिक्रमा मार्ग अयोध्या के पूरे इर्द गिर्द एक चक्कर होता है, एक परिक्रमा होती है, और उसमें अधिकांश हिस्सा अभी भी पूरा नहीं है। इतनी जल्दीबाजी में अगर काम होगा जल्दी से टारगेट मीट करने के लिए, तो फिर वो काम गुणवत्ता और मानकों पर खरा उतरेगा या नहीं, यह भी अपने आप में एक सवाल हो। कहीं ऐसा ना हो कि जल्दबाजी में, लीपापोती में, खाना पूर्ति करते हुए इस चौदह कोसी परिक्रमा मार्ग का काम तो किया जाए, दिखा भी दिया जाए प्रशासन द्वारा कि हमने कंप्लीट कर दिया, पूरा कर दिया, लेकिन उसके बाद पहली ही बारिश में या पहले ही मौसम के करवट बदलते ही इसमें भी बिल्कुल उसी तरीके के छेद देखने को मिले, वैसे ही गड्ढे देखने को मिले जैसे कि रामपथ में देखने को मिले। इस तरीके का विकास कार्य आधा अधूरा, अध कचरा, इस तरीके का विकास कार्य ayodhya में क्यों हो रहा है? क्या ये चुनाव का परिणाम है या फिर अब प्रशासन फिर से सुध लेगा और कोशिश करेगा कि ऐसा ना हो? हम देखेंगे। तो TheRedMike में आज इतना ही। हम फिर मिलेंगे किसी और मुद्दे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।